डब्ल्यूटीसी के साइकिल में इंडिया की कुछ इंपॉर्टेंट सीरीज होनी है, जैसे आप साउथ अफ्रीका जाओगे और उसके बाद आपके पास england आने वाला है। तो england के सामने जो test series है, जो पाँच मैच की test series होनी है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और उसमें जाहिर सी बात है हमारे जो सारे प्रीमियम खिलाड़ी हैं वो खेल रहे होंगे, क्योंकि साउथ अफ्रीका में टेस्ट में तो जाएंगे बट ओडीआई और टी ट्वेंटी के लिए काफ़ी सारे प्लेयर्स ने रेस्ट मांगा है, जैसे कि Rohit Sharma नहीं दिखेंगे आपको, Virat Kohli नहीं दिखेंगे, जसप्रीत बुमराह नहीं दिखेंगे, लेकिन ये सारे खिलाड़ी जो रेस्ट पर रहेंगे ये आपको टेस्ट में अवेलेबल हैं। और उसके बाद जो पाँच मैच की सीरीज़ होनी है england के खिलाफ, उसके लिए भी अवेलेबल है। लेकिन इसके बारे में जब सवाल किया गया england के कोच Brendon McCullum से और उनसे उनकी जो अप्रोच है, जो Bazball अप्रोच है, जिसके बारे में england काफ़ी फेमस है, मतलब england को अगर आप टेस्ट में खेलते हुए देखेंगे तो आपने ये Bazball टर्म ज़रूर सुना होगा और उन्होंने इस Bazball टर्म को काफ़ी अच्छी तरह से डिफाइन भी करा है, प्रूव भी करा है। इसके बारे में जब ब्रैंडन से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि देखिए, ये जो Bazball अप्रोच है, मुझे पता है कि ये रिस्की अप्रोच है और ये अप्रोच ऐसी नहीं है जो आपको हर बार सक्सेस दिलाएगी, लेकिन इस अप्रोच ने हमें सक्सेस दिलाया है काफ़ी बार और हम इंजॉय करते हैं। बेसिकली वो उनका ये कहना है कि क्योंकि हम इस तरह की क्रिकेट एंजॉय करते हैं और इसी वजह से इस तरह की क्रिकेट हम लगातार खेलते भी हैं, खेलने के लिए कहते भी हैं और हमारे खिलाड़ी इसको परफॉर्म करके भी देते हैं। लेकिन जो इंडिया के सामने सीरीज़ है वो एक बड़ी सीरीज़ है, क्योंकि आप इंडिया जा करके खेलोगे तो जब आप टेस्ट मैच इंडिया जा कर के खेलोगे, क्योंकि आपको पता है इंडिया के पिचेस स्लो होती हैं, स्पिन फ्रेंडली ज़्यादा होती हैं, वहाँ पर अगर Bazball अप्रोच आप लेकर आते हो तो शायद वो थोड़ी सी नुकसानदायक हो सकती है, क्योंकि अगर आप हिट पर जाओगे तो हो सकता है विकेट्स गंवाने लगो। और इसी बात में उन्होंने कहा कि हम हम एक नई कंट्री में जाएंगे और उस कंट्री में जाकर के परफॉर्म करना, प्रेशर ज़रूर होगा, लेकिन वहाँ परफॉर्म करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी होगा। और उसके बाद उनसे पूछा गया Virat Kohli और Rohit Sharma के बारे, तो उन्होंने कहा कि Virat Kohli और Rohit Sharma दोनों ही काफ़ी अव्वल दर्जे के खिलाड़ी हैं, लेकिन Rohit Sharma की अप्रोच उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और जाहिर सी बात हो भी क्यों ना, क्योंकि ब्रैंडन का जो स्टाइल है खेलने का, जो Bazball स्टाइल उन्होंने पूरे इंग्लिश क्रिकेट को सिखाया है, वो स्टाइल कहीं ना कहीं Rohit Sharma का भी स्टाइल है। और Rohit Sharma ने जिस तरह से इस वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा सिक्स लगाए, इस वर्ल्ड कप में जो 135 की रफ्तार से 135 स्ट्राइक रेट से रन बनाए हैं, वो दिखाता है कि वो जो Bazball अप्रोच है ना, वो कहीं ना कहीं Rohit Sharma की भी है और इसी वजह से उनको काफ़ी पसंद भी है। उन्होंने ये भी कहा कि Rohit Sharma जो हैं वो रिस्क लेते हैं क्रिकेट खेलने में, और अगर आप रिस्क लेते हो उसका मतलब ये है कि आप अपनी टीम को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचा सकते हो और आप कम बॉल खेल के ज़्यादा रन बना सकते हो। वहां पर अगर आपकी टीम प्रेशर में है तो प्रेशर रिलीज करने का काम करते हो, और आप कप्तान हो तो जाहिर सी बात अगर कप्तान आगे से लीड करते हैं, हमने इस पूरे वर्ल्ड कप में देखा कि Rohit Sharma was leading from the front, तो अगर Rohit Sharma सामने से लीड करते हुए दिखेंगे तो ये बात तय है कि उस अप्रोच को, Bazball को तो बहुत पसंद आने वाली है। लेकिन पांच मैच की test series इंडिया के लिए भी उतनी ही इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि वर्ल्ड कप के बाद आपने ब्रेक लिया, आप साउथ अफ्रीका जाओगे, वहाँ test series खेलोगे, अगले साल के स्टार्ट होते ही जनवरी में ये test series स्टार्ट होगी। और ये पांच मैच का जो डब्ल्यूटीसी का साइकिल है, आपने दो बार आप फाइनल में पहुंच चुके हो, तो दो बार फाइनल में पहुंचने के बाद ये तीसरी बार आप दोनों बार हार चुके हो, तो ये तीसरी बार जो आपकी साइकिल आ रही है जिसमें आप, आप साउथ अफ्रीका से खेल रहे हो, उसके बाद आप england से खेल रहे हो, तो इस साइकिल को कंप्लीट करोगे, उसके बाद क्या आप विनिंग नोट पर कंप्लीट करोगे या फिर इस बार फिर से फीका पड़ने वाला। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि हमने इस बार वर्ल्ड कप फाइनल गए हैं हम, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हमारे सामने है, फिर डब्ल्यू टी सी का भी फाइनल होगा, हालांकि उसमें टाइम है क्योंकि दो साल का साइकिल होता है, लेकिन जो इंग्लैंड के खिलाफ मैच है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अब ये देखना है कि जो ब्रैंडन की बात है, जो McCullum की बात है अप्रोच वाली, जो Bazball अप्रोच वाली, उस अप्रोच को Rohit Sharma कितना फॉलो करते हैं और क्या उस अप्रोच से इंग्लैंड को ध्वस्त कर पाते हैं। आपको क्या लगता है, क्या उस Bazball अप्रोच को जब इंडिया फॉलो करेगा या जब सिर्फ Rohit Sharma फॉलो करेंगे तो इंग्लैंड को हरा पाएंगे, या फिर उनको अपनी अप्रोच चेंज करनी पड़ेगी? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।